नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल फ्यूचर गोल्स में तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे विधिलिंग लकार जो चाहिए कि अर्थ में जिसका प्रियोग होता है विधिलिंग लकार उसे कहते हैं तो विधिलिंग लकार कि 100 ट्रिक जो होती है वो होती है एत, एताम, एयू हो एह, एतम, एत, एयम, एव और एव यानि कि पर्थम पुरुष एक वचर में होती है एत, दुई वचर में एताम, बहुचर में एयू हो मध्यम पुरुष एक वचर में एह, दुई वचर में एतम और बहुचर में एत, उत्तम पुरुष एक वचर में होता है एयम, दुई वचर में एव और बहुचर में एम तो ये होती है इसकी short rig यदि हम इसमें पढ़ धात मिलाते हैं तो किस प्रकार से इसके धात रूप बनते हैं एथ है तो हो जाएगा पठेथ यारे कि यहां जो A है वो A की मात्रा लग जाएगी A के क्या लग जाएगी? मात्रा लग जाएगी तो एत के स्थान पर क्या हो जाएगा पठेत हो जाएगा और एताम के स्थान पर पठेताम AU है तो पठेयू मध्यम पुरुष में क्या होता है A है तो हो जाएगा पठेव एतम है तो पठेतम एत है तो पठेत इसके बाद उत्तम पुरुष एक वचन में है एम तो हो जाएगा पठेव एव है दुई वचन में तो हो जाएगा पठेव बहुचन में एम है तो बहुचन में क्या हो जाएगा पठेव और यहाँ पर क्या है पुर्थम पुरुष एक वचन में क्या है पठेथ है और मध्यम पुरुष बहुवचन में क्या है पठेत है तो जो पृथम पुरुष का एक बचन है उस पठेत में क्या है हलंत लगा है और मध्यम पुरुष जो बहुवचन है पठेत वहाँ पर हलंत नहीं लगा है तो यदि पठेत के ता में हलंत लगा है तो पृथम जिसे कि दुईवचन है तो पृथम पूरुष दुईवचन में क्या होता है पठेताम होता है जिसे कि यहाँ पर दिये है एताम और यहाँ पर एतम तो क्या होता है एताम और एतम इसमें डिफ्रेंस होता है सिर्फ मात्रा में यानि कि आ यहाँ पर एताम है यहाँ पर एतम है और यदि पठेत के ता में हलंत लगा है तो प्रथम पुरुष यह बजन होगा, यदि पठेत के ता में हलंत नहीं लगा है तो मध्यम पुरुष बखवजन होगा तो यह है इसकी शोटरिक, विधिलिलकार, एत, एतां, एयू, ए, एतम, एत, उत्तम पुरुष में क्या होता है, एम, एव और एव तो यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक करें, ज़्याद से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सबस्क्राइब करें, धन्यवाद